नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपके अपने शुभचिंतक। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सावन का महीना चल रहा है। आज जो उपाय बता रही हूँ वो बृहस्पतिवार का उपाय बता रही हूँ। क्योंकि सावन का महीना बहुत शुभ और पवित्र महीना है, इसलिए इसमें जो भी कार्य शुरू किए जाएंगे, पूजा पाठ से संबंधित धर्म कार्य जितने भी किए जाएंगे वो सब बहुत फलीभूत होते हैं। इन चतुर्मास में जितने भी आप पूजा पाठ करते हैं, जितने भी उपाय करते हैं, जितने भी आप भगवान के निमित्त काम करते हैं, वो सारे के सारे बहुत फलीभूत होते हैं इस चतुर्मास में। जैन लोग जो हैं चतुर्मास में विशेष तौर से <clears throat> बाहर हरियाली में जाके, जो बाहर में वन होता है, वन में जाके पूजा पाठ करते हैं, क्योंकि ये पवित्र महीने भगवान को प्राप्ति के अपने उपायों के लिए बहुत ही शुभ होते हैं, बहुत ही फलीभूत होते हैं। तो आज का उपाय जो है बृहस्पति देव का उपाय है, यानी कि कल बृहस्पतिवार है, हमारा सावन का महीना अभी शुरू हुआ है, तो ये पहला बृहस्पतिवार आ रहा है। आपके चार बृहस्पतिवार तो इसी में आएंगे, लेकिन मैं जो उपाय बता रही हूँ उसको आप ध्यान से सुनिए और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ताकि आपको इस सरल से और आसान से उपाय का बहुत ही बहुत बेनिफिट मिले। विशेष तौर से हमारे बेटे बेटियों को, लड़के लड़कियों को, जिनके विवाह में देरी हो रही है, जिनके रिश्तों के लिए मुश्किल हो रही है। मैं मेरा मकसद यही है ज़्यादा से ज़्यादा कि इन चार महीनों में बहुत सारे बहुत सारे बेटे बेटियों के, इवन यहाँ के बहुत सारे नहीं, सभी बेटे बेटियों की रिश्ते तय हो जाएं और उनकी शादियाँ चतुर्मास के बाद होना निश्चित हो जाएं। तो इसको लड़के लड़कियाँ अनमेरिड जो हैं वो तो कर ही सकते हैं। कमेंट बॉक्स में कई बार ये भी पूछा जाता है कि क्या तलाकशुदा और जो विधुर हैं वो भी कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। भगवान तो भगवान है, सभी को मन चाहा वरदान देते हैं, अच्छे के लिए, कल्याण के लिए सभी को एक जैसा वरदान देते हैं, वो तो बिल्कुल उनको भी करना चाहिए। जो भी करेंगे इन उपायों को, उनको सबको बहुत लाभ होगा। तो बृहस्पतिवार का उपाय <clears throat> आपको बताने जा रही हूँ। कल का बृहस्पतिवार जैसे आप शुरू करते हैं, कल के बृहस्पतिवार को आप सुबह जल्दी उठिए, जल्दी उठ के नहा धो लीजिए। नहाने धोने के बाद, नहाने धोने से शुरू करती हूँ। नहाने धोने से शुरू करने का मतलब ये है कि आप जब नहाएं तो उसमें एक चुटकी हल्दी डालकर नहाएं। अब इसमें भी भेद है कि आप एक चुटकी हल्दी डालकर नहाते हैं, लड़कियां एक चुटकी हल्दी डालकर नहाने की एक तरीका क्या है और लड़कों का एक तरीका क्या है, इसमें भी फ़र्क है। ये मैं एक अलग से वीडियो बना के आपको बताऊंगी कि ना एक चुटकी हल्दी से, क्योंकि बहुत लंबे टाइम से हमारे बच्चे सुनते हैं कि एक चुटकी हल्दी डालकर नहाना चाहिए। अब कई बार कहते हैं कि नहीं जी कोई बेनिफिट नहीं होता है, कोई लाभ नहीं हुआ है। तो उसका जो एक तरीका है कि आप एक चुटकी हल्दी डालकर जब नहाने लगते हैं तो वो आप उसका शुरुआत कैसे करते हैं, उसका क्या तरीका है वो उसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगी और उसमें बताऊंगी आपको। लेकिन इसमें बता रही हूँ कि एक चुटकी हल्दी डालकर आपको नहाना है, लड़के हों या लड़कियाँ हों उनको नहाना है इसको। और विशेष तौर से लड़के लड़कियों के लिए बता रही हूँ, मम्मी पापा के लिए भी आगे चल के बताऊँगी कि मम्मी पापा क्या कर सकते हैं इसमें, उसकी भाग उनकी भागीदारी क्या हो सकती है इस उपाय में। तो सबसे पहले तो आप नहा लें। नहाने के बाद आपको सबसे पहले लड़कियां हो चाहे लड़के हों उनको एक पीला कपड़ा ज़रूर पहनना है। जैसे लड़कियां हो तो पीला दुपट्टा ओढ़ सकती हैं, पूरा का पूरा पीला सूट पहन सकती हैं, ऊपर वाला ऊपर के अंग में पहनने वाला कोई कपड़ा पहन सकती हैं। लड़के जो हैं ऊपर के अंग में पहनने वाला कोई पीला शर्ट पहन सकते हैं, एक अंगोछा ले सकते हैं, इवन कुछ नहीं तो एक रुमाल ले सकते हैं पीला, वो ले लें आप। लेने के बाद फिर आप आ, सबसे पहले तो सूर्यनारायण भगवान को एक चुटकी हल्दी डाल के उनको आप अर्घ्य दें। सूर्यनारायण भगवान को अर्घ्य देना है और जो चुटकी हल्दी आप उसमें डालेंगे वो जब अर्घ्य दे लेंगे तो उसके किनारे पर जो हल्दी थोड़ी सी लगी रह जाए उसका टीका लड़का हो चाहे लड़की हो दोनों वहाँ से टीका अपने माथे पर लगाएंगे। ये दूसरा तीसरा तरीका बता रही हूँ मैं। उसके बाद से आपको करना है कि पीले वस्त्र धारण किए हुए होंगे, भगवान को अर्घ्य दे दिया। उसके बाद से आपको विष्णु भगवान की पूजा करनी है। विष्णु भगवान को एक केसर का तिलक, हल्दी का या पीले चंदन का तिलक लगाइएगा और तुलसी के दो पत्ते ज़रूर अर्पित करिएगा उनको, और पीले फूल हों उनको अर्पित कर दे तो बहुत अच्छी बात है। और इसके बाद से आपको तुलसी माता को भी थोड़ा सा हल्दी में, जल में थोड़ी सी एक चुटकी हल्दी डालकर जल अर्पित करना है और उनके पास जो एक दीपक प्रज्वलित करेंगे आप विष्णु भगवान के आगे भी और तुलसी माता के आगे भी, तो घी में थोड़ा सा थोड़ा सा बिल्कुल थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिएगा ताकि वो घी का कलर पीला हो जाए। और ये दीपक आप एक दीपक तुलसी माता को करिए और एक दीपक आप विष्णु भगवान को करिए। यहाँ तक तो नॉर्मल जो हमेशा बताते हैं वो उपाय है। आगे मैं स्पेशल जो उपाय इस दिन का है वो बताने जा रही हूँ आपको। अब आपको करना क्या है, आ, हाँ बीच में ये भी बता देती हूँ कि अगर केले पूजा करा करते हैं उस दिन केले में भी पीला जल डालते हैं, पीला दीपक करते हैं, पीला हल्दी का टीका लगाते हैं, साथ में सारे बेनिफिट वाले काम हैं जितने भी आप करते हैं। उसके बाद से आप करिएगा, आटा लीजिएगा, तीन रोटी का आटा लीजिएगा, तीन रोटी का आटा उसमें एक चम्मच हल्दी मिला लीजिएगा, थोड़ी सी एक चुटकी नहीं कहूँगी, एक चम्मच कहूँगी, आधा चम्मच, पौन चम्मच, एक चम्मच इतनी हल्दी मिलाइएगा। वो तीनों रोटी का आटा गूँथ लीजिएगा। गूँथने के बाद उसको रोटी को पकाइएगा। पका तीन रोटी, तीन का अंक जो है गुरु बृहस्पति देव का है।
इनका गुरु भगवान का है, बृहस्पति भगवान का है, इसलिए तीन रोटियां इस उपाय में बनानी है आपको। तीन रोटी बनाने के बाद उस पीलो पीली रोटी बनाने के बाद आपको उसको घी लगा लेना है ऊपर। घी लगाने के बाद तीनों रोटी के ऊपर गुड़ रख लीजिए, ठीक रख लीजिए, बहुत थोड़ा सा एक मत रखिएगा, अब तीन पीस रखिएगा, तीन पीस रखिएगा, तीन रोटी के ऊपर तीन पीस छोटे छोटे गुड़ के रख लीजिएगा। अब कोई गाय ढूंढिएगा आप, गाय को आपको खिलाना है। गाय पड़ोस में भी हो सकती है, गाय कहीं बाहर भी हो सकती है। गाय ऐसी ढूंढिएगा जो मारने वाली ना हो, पड़ोस में हो तो भी ना मारने वाली हो, कोई बाहर गली में घूम रही हो तब भी वो मारा मारी करने वाली गाय ना हो, ऐसी गाय ढूंढ लीजिए। क्योंकि गाय को रोटी खिलाने के बाद आपको अगला जो उपाय करना है वो बता रही हूँ, इसलिए कह रही हूँ मारने वाली गाय ना हो, कहीं सींग मार दे आपको। अब जैसे ही आप गाय के मुंह में रोटी देते हैं, गाय का ध्यान जब रोटी की तरफ होता है तो आप सोच के रखिएगा पहले से, आपका जो रिश्ता है जो मना हो रहा है या आप जहाँ चाह रहे हैं, लड़की है चाहे लड़का है, आपको जो जिससे शादी करनी है उसका नाम पता, नाम उसका आपको मालूम होना चाहिए। आप जैसे ही गाय रोटी खा रही होती है, वो मगन होएगी रोटी खाने में, तो आप उस धीरे से गाय के कान के पास जाके और उस व्यक्ति का, उस लड़की का या उस लड़के का, उस पर्सन का नाम लीजिएगा और साथ ही कहिएगा कि मैं इससे चाहती हूँ मेरी शादी हो जाए या चाहता हूँ मेरी शादी हो जाए, है ना। तो ये आपको गाय के कान में कह देना है, धीरे से फुसफुसा के धीरे से कह दीजिए। पड़ोस में जाएं तो भी उनको कुछ मत बताइएगा, बस कहिएगा कि बृहस्पतिवार है, गाय को रोटी खिलाने आए हैं। ये जो आगे कान में कहने वाली बात है ये पड़ोसियों को मत बताने लग जाइएगा। और गली में गाय घूम रही हो फिर तो आपको किसी को बताना ही नहीं है कुछ भी। फिर आप उसके गाय के कान में कह के और प्रार्थना करिएगा कि मेरी ये मनोकामना पूर्ण हो, मैं फ़लाँ व्यक्ति, फ़लाँ लड़की या लड़के से चाहता हूँ कि मेरी शादी हो जाए। अब ये सात बृहस्पतिवार आपको करना है, सात बृहस्पतिवार ऐसा उपाय करिए, देखिए हाथों हाथ जिससे चाहते हैं उससे होगा, जिससे भी शादी चाहते हैं उसी से हो जाएगी। ये गारंटीशुदा बात उपाय है ये। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सबका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।